तो बच्चों स्टार्ट करते हैं। KINEMATICS टॉपिक है अपना। KINEMATICS को अपन ने तीन पार्ट में डिवाइड कर रखा है, रेक्टिलिनियर, प्रोजेक्टाइल और रिलेटिव। तो पहले अपन रेक्टिलिनियर मोशन की बात कर लेते हैं। रेक्टिलिनियर मोशन को अगर मैं जनरलाइज करूं तो तीन पार्ट में इसको फिर से अपन डिवाइड कर सकते हैं। एक तो है इक्वेशन ऑफ मोशन, दूसरा है कैलकुलस और तीसरा है आपके पास ग्राफ। तो अगर मैं लास्ट थ्री ईयर की बात करूं तो लास्ट थ्री ईयर में हर साल इस टॉपिक में से सवाल पूछा गया है और सवाल भी काफी आसान है जिसको कोई भी बच्चा आसानी से कर सकता है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं इसके अंदर इक्वेशन ऑफ मोशन की। तो ये आपके पास क्या है, गिवन इक्वेशन ऑफ मोशन है। अब इन इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करते समय आपको किस बात का ध्यान रखना है, इन इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करते समय इस बात का ध्यान रखना है कि एक्सेलरेशन क्या होना चाहिए, एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट होना चाहिए। Now acceleration अगर कांस्टेंट है तो उनको यूज कैसे करें, तो यूज करने के लिए साइन कन्वेंशन के साथ में आपको इन सारी वैल्यूज को पुट करना है। साइन कन्वेंशन का मतलब क्या है, आप किसी भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लो। अब जो भी वेक्टर उस डायरेक्शन में पॉइंट करेगा वो प्लस के साथ आएगा और जो वेक्टर उसके अपोजिट पॉइंट करेगा वो इस इक्वेशन ऑफ मोशन में किसके साथ आएगा, माइनस के साथ आएगा। तो जो लास्ट इक्वेशन है इसके अंदर बच्चों ये जो है एस एन एथ, एस एन एथ का मतलब क्या है, displacement in nth second. Now इसके बाद में अपना क्लास आता है that is motion under gravity. Motion under gravity का मतलब क्या है, जैसे आपने किसी पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर दिया, अब पार्टिकल के ऊपर केवल क्या लगेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा। अब ग्रेविटेशनल फोर्स लगने की वजह से जो एक्सेलरेशन आ रहा है वो कितना आ रहा है, जी आ रहा है। और जब एक्सेलरेशन जी आ रहा है तो उस केस में अपन बोल सकते हैं कि अगर आपने किसी पार्टिकल को you velocity से प्रोजेक्ट कर दिया तो सेम उसी लेवल तक आने के लिए जो टाइम लगेगा that is two U by G, time लगेगा that is two U by G, sorry जो टाइम लगेगा that is two U by G, और जो मैक्सिमम हाइट आपके पास आएगी that is U square by two G. अब मैक्सिमम हाइट पर क्या होता है, मैक्सिमम हाइट पर आपके पास वर्टिकल डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होती है उसकी वैल्यू जीरो आ जाती है। नाउ अब पार्टिकल को you velocity से प्रोजेक्ट किया, पार्टिकल ऊपर जाएगा, मैक्सिमम हाइट पर वेलोसिटी जीरो होगी, लौट के नीचे आएगा। अब एक इसमें इंटरेस्टिंग बात है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब पार्टिकल ऊपर जाता है तो जितना टाइम ऊपर जाने का है उतना ही टाइम नीचे आने का है, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या है, कांस्टेंट है। जितना टाइम असेंट का होगा उतना ही टाइम क्या होगा, डिसेंट का। दूसरी बात यहां पर क्या बोल सकते हैं कि सेम लेवल पे स्पीड क्या होती है, सेम। अगर मान लो कि इस पॉइंट पर 5 मीटर पर सेकंड से ऊपर जा रहा था तो वापस लौटते समय इसी पॉइंट पे किससे आएगा, 5 मीटर पर सेकंड से नीचे आएगा। तो स्पीड सेम पॉइंट पे क्या रहती है, सेम रहती है, और असेंट और डिसेंट का टाइम क्या रहता है, सेम रहता है। अगर ये प्रॉपर्टी पता है तो काफी सवाल अपने आसान हो जाते हैं।
नाउ एक छोटा सा सवाल करते हैं इक्वेशन ऑफ मोशन के बेसिस पर। सपोज आपने एक पार्टिकल को ड्रॉप कर दिया, आपसे पूछा है कि एच हाइट गिरने में उसको टाइम कितना लगेगा। तो ड्रॉप करने का मतलब इनिशियल वेलोसिटी क्या हो गई, zero. Acceleration due to gravity क्या है, जी डाउनवर्ड। तो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करते समय डाउनवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव मानेंगे तो आपके पास जो टाइम आएगा that is under root two h by g. Now जब भी आपके पास कोई सिचुएशन है इसमें वर्टिकल डायरेक्शन में अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, ध्यान रखना वर्टिकल डायरेक्शन में अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो आप डायरेक्टली इसको एज ए रिजल्ट याद रख सकते हैं, जो टाइम आता है that is under root two h by g के बराबर आता है। नेक्स्ट, यहां पर क्या है, एक बैलून जो है वो कांस्टेंट 5 मीटर पर सेकंड से ऊपर जा रहा है और आपसे बोला गया है कि आपने यहां से एक स्टोन को ड्रॉप कर दिया, तो जब स्टोन ग्राउंड को रीच करता है तो बैलून ग्राउंड से कितनी हाइट पर होगा। तो इसको कैसे करें, तो इस सवाल को करने के लिए अपन को एक प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए कि जब भी किसी मूविंग बॉडी, जब भी किसी मूविंग बॉडी से किसी पार्टिकल को ड्रॉप करते हैं तो वो पार्टिकल उस मूविंग बॉडी की वेलोसिटी कॉपी करता है, लेकिन एक्सेलरेशन कॉपी नहीं होगा। तो अगर स्टोन को मैंने ड्रॉप किया तो स्टोन को ड्रॉप करते समय बैलून की वेलोसिटी कितनी थी, 5 मीटर पर सेकेंड, तो स्टोन के पास वेलोसिटी आ जाएगी 5 मीटर पर सेकेंड और एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा, जी। तो स्टोन क्या करेगा, ऊपर जाके नीचे आएगा। अब जितना टाइम स्टोन को नीचे आने में लगा उतने टाइम में बैलून कितना ऊपर जाएगा ये अपन को कैलकुलेट करना है। तो स्टोन के लिए अपन क्या करने वाले हैं, स्टोन के लिए अपन second equation of motion use करने वाले हैं। स्टोन का डिस्प्लेसमेंट माइनस सिक्सटी दे रखा है आपको, इनिशियल वेलोसिटी पता है, acceleration due to gravity minus ten है, तो टाइम आपके पास आ गया 4 सेकेंड। अब इतने टाइम में बैलून कितना ऊपर चला गया, बैलून चला जाएगा 4 into five, distance that is equal to speed into time, 20 metre ऊपर चला जाएगा। लेकिन आपसे पूछा कहां से है, ग्राउंड से, तो ग्राउंड से पूछा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, 60 ऐड करना पड़ेगा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 80 मीटर आ जाएगा। Now calculus के बेसिस पे जो सवाल पूछे हैं उसने वो किस तरह से पूछे हैं। सपोज आपको position as a function of time t दे रखा है और आपसे वेलोसिटी पूछ लिया, तो डायरेक्टली क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है, v is equal to dx by dt। अगर v as a function of time t दे रखा है तो a की वैल्यू dv by dt, लेकिन अगर v x का फंक्शन दे दिया तो यहां से a की वैल्यू क्या आएगी, v into dv by dx के बराबर आ जाएगी। दूसरी बात, अगर आपको velocity as a function of time t दे रखा है तो उस केस में मुझे क्या मिल सकता है, अगर मैं इंटीग्रेशन ऑफ v dt करूं t से t2, that will give you displacement. और अगर मेरे से डिस्टेंस पूछा है तो डिस्टेंस की वैल्यू क्या आएगी, integration of mod v dt from t1 से t2, t2 तक। और अगर आपको acceleration as a function of time t पता है तो integration of acceleration from t1 to t will give you delta v, और डेल्टा v का मतलब क्या हो जाएगा, v2 minus v1।
Now graph के बेसिस पे अपन कैसे सवाल सॉल्व कर सकते हैं? तो कोई भी ग्राफ जो है उससे आपको क्या हेल्प मिल सकती है, उस ग्राफ का आपको स्लोप मिल सकता है और उस ग्राफ का आपको एरिया मिल सकता है। स्लोप क्या होगा, तो कोई भी yx graph है तो yx graph का जो स्लोप होगा that is dy by dx। और कोई भी yx graph दे रखा है उसका जो एरिया है उसको अपन कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इंटीग्रेशन y dx। तो integration y dx x1 से x2 क्या रिप्रेजेंट करेगा, area between curve and x axis. अब इस स्लोप का, इस एरिया का यूज कैसे करना है वो अपन देखते हैं। तो सबसे पहले अपने पास आता है position time graph. Position time graph का जो स्लोप होता है वो हमें क्या बताता है, वेलोसिटी। पोजीशन टाइम ग्राफ का जो स्लोप होगा वो क्या बताएगा आपको, वेलोसिटी। एक एग्जांपल करते हैं यहाँ पे। सपोज आपको T1 से T2 जाना है और T1 से T2 जाते समय आपको बताना है कि स्पीड कम हो रही है, ज्यादा हो रही है, एक्सेलरेशन पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो स्पीड की बात करें, वेलोसिटी की बात करें तो आपको क्या देखना है, स्लोप देखना है। तो आप जब यहां से T1 से T2 जाओगे तो स्लोप क्या कर रहा है, कंटिन्यूअसली डिक्रीज कर रहा है। अगर स्लोप डिक्रीज कर रहा है इसका मतलब स्पीड क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। दूसरा, एक्सेलरेशन पे कमेंट करना है। तो जब आप T1 से T2 जा रहे हैं, T1 से T2 जाते समय वेलोसिटी क्या है, पॉजिटिव, क्योंकि स्लोप पॉजिटिव है। वेलोसिटी पॉजिटिव तो है लेकिन डिक्रीज कर रही है, और अगर डिक्रीज कर रही है मतलब पार्टिकल रिटार्ड कर रहा है, और अगर पार्टिकल रिटार्ड कर रहा है तो एक्सेलरेशन इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा। इसका मतलब ए के जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, नेगेटिव, और स्पीड आपकी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। अगला वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा है। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ से अपन को क्या फायदा हो सकता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप dv by dt होता है वो हमें एक्सेलरेशन के बारे में बताता है, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अंडर जो एरिया होता है, एरिया का मतलब इंटीग्रेशन v dt, वो आपको क्या बताता है, चेंज इन पोजीशन बताता है, डिस्प्लेसमेंट बताता है। नेक्स्ट अगर मैं एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ की बात करूं तो एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है, एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया का मतलब क्या हो गया, इंटीग्रेशन ऑफ ए dt, और इंटीग्रेशन ऑफ ए dt का मतलब क्या हो गया, डेल्टा v। और डेल्टा v को अपन लिखते हैं v2 minus v1। Suppose आपको v1 पता है और v2 निकालना है और आपको एरिया पता है, तो डायरेक्टली इस एक्सप्रेशन से आप v2 calculate कर सकते हैं। अगला आएगा आपके पास प्रोजेक्टाइल मोशन। प्रोजेक्टाइल मोशन का मतलब क्या है, आपने किसी पार्टिकल को u velocity से थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट कर दिया तो पार्टिकल पैराबोलिक पाथ को फॉलो करते हुए यहाँ पे लैंड करेगा। तो बच्चों ये जो मोशन है वो क्या है, 2D motion है। अब इसको स्टडी करने के लिए अपन क्या करेंगे, इस मोशन को अपन दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। दो पार्ट में कैसे, एक तो कंप्लीट हॉरिजॉन्टल मोशन और दूसरा क्या आ जाएगा, वर्टिकल मोशन। तो हॉरिजॉन्टल मोशन मतलब पार्टिकल ऐसे मूव कर रहा है और वर्टिकल मोशन का मतलब पार्टिकल पहले ऊपर जाएगा और फिर नीचे आएगा। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर इनिशियल वेलोसिटी क्या है आपकी, u cos theta, और एक्सेलरेशन क्या है, जीरो। अगर मैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की बात करूं तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी अपन को पता है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो है, और अगर एक्सेलरेशन जीरो है इसका मतलब हर पॉइंट पे वेलोसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट। तो इस प्रॉपर्टी को यूज करते हुए भी काफी सवाल बन सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होती है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है। अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन की बात करूं तो वर्टिकल डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी होगी u sine theta, acceleration g downward होगा। आपको टी टाइम बाद में वेलोसिटी निकालनी है, तो टी टाइम बाद में वेलोसिटी निकालने के लिए आप क्या करेंगे, वर्टिकल डायरेक्शन में first equation of motion use करेंगे। तो वर्टिकल डायरेक्शन में फर्स्ट इक्वेशन को यूज करते समय आपके पास टी टाइम पर जो वेलोसिटी आएगी that is u plus A T, u आपके पास u sine theta है और एक्सेलरेशन की वैल्यू माइनस जी है, तो आपके पास टी टाइम पर वर्टिकल डायरेक्शन में क्या आ गई, वेलोसिटी आ गई। नाउ आपको टी टाइम पर सपोज वेलोसिटी पूछे जनरल, तो v velocity को अपन टी टाइम पर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, vx i cap, vy j cap. Horizontal में वेलोसिटी हर टाइम पे क्या है, हर इंस्टेंट पे क्या है, कांस्टेंट। और टी टाइम पर वेलोसिटी अपन निकालना जानते हैं first equation in y direction, तो ये आपके पास क्या आ गई, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन। अब सपोज आपसे इंक्लिनेशन पूछे तो इंक्लिनेशन के लिए क्या करेंगे, आपको क्या पता है, v पता है, vx पता है, vy पता है, तो जो इंक्लिनेशन होगा उसकी वैल्यू कैसे आएगी ट्रायंगल से, tan theta can be written as vy by vx। Vy आप यहां से जानते हैं, vx आप यहां से जानते हैं, तो आप किसी भी टाइम का इंक्लिनेशन हॉरिजॉन्टल के साथ यहां से बता सकते हैं। दूसरी बात जो यहां पर काम की होती है वो क्या होती है कि सेम लेवल पर अगेन स्पीड क्या होगी, सेम होगी। पार्टिकल को यहां से यहां तक आने का जो टाइम रहेगा और यहां से लेके यहां तक आने का जो टाइम रहेगा वो भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। Now time of flight इसमें अगर पूछना चाहे तो अपन वर्टिकल मोशन को कंसिडर करेंगे। वर्टिकल मोशन की अगर मैं बात करूं तो पार्टिकल यहां से स्टार्ट होगा और वापस उसी पॉइंट पे आके लैंड कर जाएगा। अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन की बात करूं तो पार्टिकल ऊपर गया और फिर नीचे आया, तो उसमें डिस्प्लेसमेंट वर्टिकल डायरेक्शन में क्या हो गया, zero. Initial velocity vertical direction में आपको पता है, एक्सेलरेशन वर्टिकल डायरेक्शन में आपको पता है, तो सेकंड इक्वेशन यूज करते समय आपके पास टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू आ जाएगी। Now examiner क्या कर सकता है, इस थीटा को यहां पे रिप्रेजेंट कर सकता है। लेट्स से उसने थीटा यहां दे दिया एग्जाम में, तो आपका रिजल्ट ये नहीं होगा, आपका रिजल्ट बन जाएगा two u cos theta by g. तो बेटर क्या है, बेटर है इसको याद करना। ये क्या है, two u y upon a y. तो आपने किसी पार्टिकल को you velocity से प्रोजेक्ट कर दिया तो कितने टाइम बाद में फॉल करेगा, that is two u y upon a y, जहां पे यू वाई का मतलब इनिशियल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन में और ए वाई का मतलब एक्सेलरेशन जो है वाई डायरेक्शन में। मैक्सिमम हाइट की बात करें तो मैक्सिमम हाइट पर फाइनल वर्टिकल डायरेक्शन में जो वेलोसिटी आएगी वो क्या होगी, जीरो। मैक्सिमम हाइट पर वर्टिकल डायरेक्शन में जो वेलोसिटी आएगी वो क्या आएगी, जीरो आएगी। और अगर मैं थर्ड इक्वेशन को वर्टिकल डायरेक्शन में यूज करूं तो मेरे पास मैक्सिमम हाइट की वैल्यू ये आती है। अगेन जनरलाइज करने के लिए अपन बोल सकते हैं कि जो मैक्सिमम हाइट आएगा that is you Y का square upon two a y. U y का मतलब इनिशियल वेलोसिटी वर्टिकल डायरेक्शन में और ए वाई का मतलब एक्सेलरेशन किस डायरेक्शन में है, वर्टिकल डायरेक्शन में। रेंज की बात करें तो रेंज के लिए आपको किसी रेंज का मतलब क्या है, उसका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट। रेंज का मतलब आपको इस डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात करनी है। तो हॉरिजॉन्टल इक्वेशन जो है वो एक्स डायरेक्शन में यूज होगी, तो एक्स डायरेक्शन में इक्वेशन यूज करेंगे तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेलोसिटी पता है, उसको टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, रेंज आ जाएगी। और जो रेंज की वैल्यू है उसको अपन लिख सकते हैं two u x u y by g या फिर u square sine two theta by g. ये फॉर्मेट कब काम करेगा, ये फॉर्मेट तब काम करेगा जब आपको x में सपोज वेलोसिटी गिवन है three i cap plus five j cap, तो थ्री आई कैप का मतलब इनिशियल वेलोसिटी थ्री है x में और फाइव जे कैप का मतलब इनिशियल वेलोसिटी कितनी है y में, फाइव है। तो उस रिलेशन से डायरेक्टली आप रेंज फाइंड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको u पता है, इनिशियल स्पीड पता है, प्रोजेक्शन एंगल पता है, तो आप रेंज के लिए इस वाले एक्सप्रेशन को यूज कर सकते हैं। मैक्सिमम रेंज किस एंगल पे आती है, 45 डिग्री पर आती है। मैक्सिमम रेंज की जो वैल्यू है वो कितनी है, you square by जी है। सिंपल आपको थीटा की वैल्यू 45 रखने पर रेंज की जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी that is u square by g के बराबर आ जाएगी। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर जो अपन सीखने वाले हैं वो ये है कि जब पार्टिकल को सेम स्पीड से प्रोजेक्ट किया जाता है, सेम स्पीड के लिए थीटा और 90 माइनस थीटा पर जो रेंज आती है वो सेम आती है। सेम स्पीड के लिए थीटा और 90 माइनस थीटा पर जो रेंज आएगी वो सेम आएगी। बात बोल सकते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के लिए जो रेंज आती है वो क्या आती है, सेम आती है।
नाउ छोटा सा एग्जांपल है, आपने एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया जिसमें दो ट्रेजेक्टरी दिखा रखी है, एक ट्रेजेक्टरी वन है और दूसरी ट्रेजेक्टरी आपके पास क्या है, टू है। आपको कंपेयर करना है दोनों के अंदर टाइम ऑफ फ्लाइट और प्रोजेक्शन स्पीड को, इनिशियल प्रोजेक्शन ऑफ स्पीड को आपको कंपेयर करना है। तो इस डायग्राम से मैं देख सकता हूं कि दोनों की मैक्सिमम हाइट सेम है और जो मैक्सिमम हाइट होती है वो केवल किस पे डिपेंड करती है, वाई वाले कंपोनेंट पे डिपेंड करती है। तो इसका मतलब फर्स्ट और सेकंड पार्टिकल का वाई वाला कंपोनेंट क्या है, सेम। अब मुझे पूछा है time of flight, again time of flight भी जो है वो किस पे डिपेंड करता है, वाई वाले कंपोनेंट पे डिपेंड करता है। अगर दोनों का वाई कंपोनेंट सेम है तो इसका मतलब दोनों का टाइम ऑफ फ्लाइट भी क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। तो मैं बोल सकता हूं T one is equal to T two. Speed की बात करनी है तो स्पीड की बात कैसे करें, आपने एक को you one से फेंका, दूसरे को you to से फेंका, तो वर्टिकल डायरेक्शन में दोनों की स्पीड क्या है, सेम। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की बात करनी है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इसकी रेंज ज्यादा है और अगर इसकी रेंज ज्यादा है इसका मतलब इसकी हॉरिजॉन्टल स्पीड भी ज्यादा रही होगी। तो वर्टिकल दोनों की सेम है, हॉरिजॉन्टल इसकी ज्यादा है, इसका मतलब ओवरऑल स्पीड किसकी ज्यादा आएगी, टू की ज्यादा आएगी। Now equation of trajectory, equation of trajectory का मतलब क्या है, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी का मतलब यह है कि जिस कर्व के अलोंग पार्टिकल मूव कर रहा है, कर्व की इक्वेशन। अब वो इक्वेशन कैसे आएगी, वो इक्वेशन आएगी एक्स और वाई में रिलेशन। एक्स और वाई में कोई भी इक्वेशन है that is equation of trajectory, उसको लाने के लिए क्या करेंगे, टी को एलिमिनेट करेंगे। टी को कैसे एलिमिनेट करें, x as a function of time t लिखा, y as a function of time t लिखा, टी के वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी, आपके पास इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी आ गई। ये रखना है। इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी के दो फॉर्मेट है, एक तो फॉर्मेट ये वाला है और एक फॉर्मेट ये वाला है, दोनों फॉर्मेट आपको याद रखने हैं। अब इसके सवाल कैसे बनता है वो देखते हैं एक बार। सपोज आपने एक पार्टिकल को u velocity से थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट कर दिया, पार्टिकल जो है एक वॉल को टच करता हुआ जाता है जिसकी डिस्टेंस 4 मीटर है और हाइट कितनी है, 4 मीटर है। नाउ अगर पार्टिकल इस पॉइंट को टच करता हुआ जाता है तो मैं पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन को क्या मान लेता हूं, मैं पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन को ओरिजिन मान लेता हूं। अगर मैंने पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन को ओरिजिन माना तो इस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट आएगा मेरे पास that is four comma four. और अगर इस पॉइंट का मुझे कोऑर्डिनेट मिल गया, इसका मतलब क्या करना है, आपको इसकी इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी में इस पॉइंट को सेटिस्फाई करना है। एक्स की जगह इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी लिखनी है आपको और इसमें एक्स की जगह और वाई की जगह क्या रखना है, 4, और रेंज क्या गिवन है आपको 14, तो रेंज 14 रख के आपके पास क्या आ जाएगा, इंक्लिनेशन आएगा। एक बार आपको इंक्लिनेशन मिल गया तो रेंज के लिए क्या करेंगे, सिंपल रेंज के एक्सप्रेशन में आपको क्या करना है, थीटा की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है, रेंज की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है और यहां से आपके पास क्या मिल जाएगी, स्पीड मिल जाएगी।
Now projection from tower, आपने क्या किया, एक टावर से पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर दिया, पार्टिकल पैराबोलिक पाथ से यहाँ पे फॉल करेगा। Again you have to break this motion in two part, एक तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन और एक वर्टिकल डायरेक्शन। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेलोसिटी u, acceleration क्या रहेगा आपका, जीरो रहेगा। वर्टिकल डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टली फेंका है, इसका मतलब सारी की सारी वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल का मतलब क्या है, वर्टिकल डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो हो गई। तो वर्टिकल डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी जीरो है और एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या है, g downward. Now time of flight पूछा आपसे, यहां से लेके यहां तक आने में टाइम क्या लगेगा, तो वर्टिकल डायरेक्शन में अपन क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे और सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लगा के आपके पास टाइम ऑफ फ्लाइट की जो वैल्यू आएगी that is under root two h by g. ये स्टार्टिंग में मैंने आपको पहले भी बताया था, जब भी इनिशियल वेलोसिटी वर्टिकल डायरेक्शन में जीरो आए तो टाइम ऑफ फ्लाइट का एक्सप्रेशन आप डायरेक्टली यूज कर सकते हैं under root two h by g. Horizontal range मतलब पार्टिकल को आप, आपको ये डिस्टेंस बताना है, ये रेंज बतानी है, तो इस रेंज के लिए क्या करेंगे अपन, इक्वेशन यूज करेंगे एक्स डायरेक्शन में। एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी क्या आएगी, ux, और हर पॉइंट पे कांस्टेंट रहेगी। टाइम आपके पास under root two h by g आ गया, तो यहां से आपके पास क्या आ जाएगी, रेंज आ जाएगी। अब अगर मेरे को किसी जनरल पॉइंट पी पर वेलोसिटी पूछे तो वेलोसिटी एक्स में तो कांस्टेंट रहेगी, और अगर मेरे को टी टाइम पर वाई में वेलोसिटी निकालनी है तो अगेन आपको क्या करना है, वाई डायरेक्शन में फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, vy मिल जाएगा। तो v को अपन लिख सकते हैं vx i cap, vy j cap, वहां से अपने पास स्पीड आ जाएगी। इंक्लिनेशन की अगर बात करें तो आपको vy पता है, vx पता है, तो यहां से जो ट्राइंगल बनेगा इस ट्राइंगल से मैं बोल सकता हूं tan theta is vy by vx। Projectile on inclined plane, पहला case up the incline. Now इसमें क्या करना है, आपको पूरा जो मोशन है वो ब्रेक करना है, एक तो इंक्लाइन के अलोंग और एक इंक्लाइन के परपेंडिकुलर। इंक्लाइन के जो अलोंग डायरेक्शन मानने वाले हैं that is x, और इंक्लाइन के परपेंडिकुलर जो डायरेक्शन है that is y। तो जो भी पैरामीटर है उन सारों को अपन x और y में रिजोल्व कर लेते हैं। एक्सेलरेशन x direction में आ गया, इनिशियल वेलोसिटी x direction में, एक्सेलरेशन y direction में और इनिशियल वेलोसिटी y direction में। टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए क्या करना है, आपको y direction choose करनी है। अब y vertical नहीं है, y क्या है, इंक्लाइन के परपेंडिकुलर है। Y direction में आप देखोगे पार्टिकल ऊपर जाएगा और फिर नीचे आ जाएगा, तो y direction में डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ पार्टिकल का, जीरो हुआ। और अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो सेकंड इक्वेशन को y direction में इस्तेमाल करते हुए आपके पास टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा। और टाइम ऑफ फ्लाइट को आप याद रख सकते हैं two u y upon a y, लेकिन यहां पर y क्या है, इंक्लाइन के परपेंडिकुलर, और ए वाई का मतलब क्या है, एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो इंक्लाइन के क्या है, परपेंडिकुलर। यहां से एक बात सीखने वाली है कि जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो केवल किस पे डिपेंड कर रहा है, y पे डिपेंड कर रहा है।
मैक्सिमम हाइट की बात करूं तो मैक्सिमम हाइट पर क्या होगा, वर्टिकल वाई डायरेक्शन में जो वेलोसिटी हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, जीरो। थर्ड इक्वेशन को यूज करते हुए मैक्सिमम हाइट की आपकी जो वैल्यू आती है वो आती है U Y square upon two A Y. Now again maximum height जो है वो किस डायरेक्शन पे डिपेंड कर रही है, वाई डायरेक्शन पे डिपेंड कर रही है। Now range के लिए क्या करना पड़ेगा, रेंज के लिए आपको इक्वेशन लगानी पड़ेगी एक्स डायरेक्शन में। ये जो डिस्टेंस है this is your range, इसके लिए आपको equation use, second equation use करनी है एक्स डायरेक्शन में। तो सेकंड इक्वेशन को यूज करने पर आपके पास यहां से क्या आ जाएगी, रेंज आ जाएगी। रेंज का फॉर्मूला याद रखना इतना बेनिफिशियल नहीं है, लेकिन टाइम ऑफ फ्लाइट और मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला याद रखना बेनिफिशियल है। रेंज के लिए आप यूज करनी है और टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू रखने पर आपको रेंज यहां से डायरेक्टली मिल सकती है। Now up the incline के केस में अगर आपसे पूछे कि किस एंगल पे प्रोजेक्ट करूं ताकि रेंज क्या आए मैक्सिमम, तो pi by four minus beta by two पर जो रेंज आती है that range is maximum, और जो मैक्सिमम रेंज की वैल्यू आती है that is U square by G into one plus sine beta. ये रिजल्ट आपको डायरेक्ट याद रखना है। बात करते हैं down the incline. Down the incline की मैं बात करूं तो again you have to solve the motion in in parallel to the incline and perpendicular to the incline. Incline के पैरेलल अपन x मान लेंगे और इंक्लाइन के परपेंडिकुलर अपन y मान लेंगे। एक्सेलरेशन वेलोसिटी का कंपोनेंट करेंगे x में और y में, तो टाइम ऑफ फ्लाइट की जो वैल्यू आएगी तो अपन देख सकते हैं कि जो भी चेंज आया है वो किसमें आया है, x direction में। जो भी चेंज आया है वो x direction में आया है, y direction में कोई चेंज नहीं आया। चाहे अप the incline है चाहे डाउन the incline है, y direction में कोई चेंज नहीं है। और अगर y direction में कोई चेंज नहीं है इसका मतलब टाइम ऑफ फ्लाइट y पे डिपेंड करता है, और अगर टाइम ऑफ फ्लाइट y पे डिपेंड करता है तो time of flight will remain unchanged to U Y upon A Y. Again maximum height भी किस पे डिपेंड करती है, y पे डिपेंड करती है। Y में कोई चेंज नहीं आया, इसका मतलब मैक्सिमम हाइट भी वही आएगी जो अप the incline में आई थी, U Y square upon two A Y. Range वाले एक्सप्रेशन में चेंज आएगा तो रेंज वाले एक्सप्रेशन के लिए क्या करेंगे, second equation of motion use करेंगे एक्स डायरेक्शन में, टी के वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे और हमारे पास क्या आ जाएगी, रेंज आ जाएगी। अगेन आपको याद रखना है कि डाउन the incline में किस एंगल पे प्रोजेक्ट करूं ताकि रेंज मैक्सिमम आए, that is pi by four plus beta by two. और जो मैक्सिमम रेंज की वैल्यू आती है that is U square by G into one minus sine beta. Relative motion, अगला टॉपिक है आपका रिलेटिव मोशन। अभी तक अपन ने बात करी है तो इसमें कभी भी अपन ने ऑब्जर्वर मेंशन नहीं किया, और जब ऑब्जर्वर मेंशन नहीं है तो इसका मतलब जाहिर सी बात है किसके रेस्पेक्ट में बात हो रही है, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बात हो रही है। लेकिन अगर उसने ऑब्जर्वर को मेंशन कर दिया तो क्या करना होगा, आपको ऑब्जर्वर के रेस्पेक्ट में बात करनी होगी। तो वो अपन किसमें सीखते हैं, रिलेटिव मोशन में। तो सिंपल सा फॉर्मेट वीएबी, VAB का मतलब क्या है? Velocity of A with respect to B. A आपका ऑब्जेक्ट है और बी क्या है आपका? ऑब्जर्वर है। एक्सप्रेशन क्या होगा? VA माइनस VB। VA और VB को किसके साथ रखना है? वेक्टर के साथ रखना है। सिंपल सवाल, वेलोसिटी ऑफ ए बताना है किसके रेस्पेक्ट में? बी के रेस्पेक्ट में। तो इसका एक्सप्रेशन बनेगा VAB, और VAB का मतलब VA माइनस VB, और VA और VB को वेक्टर के साथ रखना है तो VA कितना आएगा? 10 आई कैप, और VB कितना आएगा? Minus of 12 I cap. Value रखने पर जो रिजल्ट आता है वो इतना आता है। इसको एक और तरीके से कर सकते हैं कि जो ऑब्जर्वर है वो अपने आप को रेस्ट पे मानेगा और अपना इफेक्ट अपोजिट करके ऑब्जेक्ट को दे देगा। अपना इफेक्ट अपोजिट करके किसको देगा? ऑब्जेक्ट को। तो इसको क्या लगेगा कि जो ऑब्जेक्ट है इसकी तरफ किससे आ रहा है? 22 मीटर पर सेकंड से आ रहा है। रिलेटिव एक्सेलरेशन भी सिंपल अपन यूज कर सकते हैं। Acceleration of A with respect to B को मैं बोल सकता हूँ acceleration of A minus acceleration of B, जहां पे इसका मतलब क्या है? ए का एक्सेलरेशन ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, और इसका मतलब क्या है? बी का एक्सेलरेशन ग्राउंड के रेस्पेक्ट में। अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो रिलेटिव मोशन के अंदर भी अपन क्या कर सकते हैं? इक्वेशन ऑफ मोशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सपोज आपने एक पार्टिकल को 20 मीटर से प्रोजेक्ट कर दिया, दूसरे को 30 मीटर पर सेकंड से प्रोजेक्ट कर दिया, और आपसे पूछा है कि कितने टाइम बाद में कोलाइड करेंगे। तो इसमें दोनों पार्टिकल मूव कर रहे हैं, तो दो के मोशन को स्टडी करने से बेटर है कि अपन एक के मोशन को स्टडी करें। तो एक के मोशन को स्टडी करें मतलब किसी एक को ऑब्जर्वर बना देते हैं। मान लिया अपन ने बी को ऑब्जर्वर बना दिया, अगर बी को ऑब्जर्वर बना दिया तो बी रुक गया, और बी के रेस्पेक्ट में केवल किसका मोशन होगा? ए। और ए किस वेलोसिटी से आता हुआ नजर आएगा? 50 से आता हुआ नजर आएगा। तो रिलेटिव वेलोसिटी कितनी आ गई? 50 आ गई। रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट क्या आएगा? 150 आएगा। लेकिन जो रिलेटिव एक्सेलरेशन आएगा उसकी वैल्यू क्या आएगी? जीरो, क्योंकि दोनों का एक्सेलरेशन जी डाउनवर्ड है तो रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या आएगा? जीरो। रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो है, रिलेटिव वेलोसिटी 50 है, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट 150 है, तो यहां से टाइम ऑफ कोलिजन कितना आ जाएगा आपके पास? 3 सेकंड आ जाएगा। नाउ लिफ्ट वाले प्रॉब्लम, सपोज आपने एक पार्टिकल को you velocity से थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट कर दिया, बताओ इसका टाइम ऑफ फ्लाइट क्या आएगा। तो इसके मोशन को लिफ्ट से एनालाइज करना बेटर है रेदर देन ग्राउंड। तो अगर मैं लिफ्ट के रेस्पेक्ट में बात करूं तो लिफ्ट के रेस्पेक्ट में जो बॉल होगी उसकी इनिशियल वेलोसिटी वर्टिकल डायरेक्शन में आएगी u sin theta, और लिफ्ट के रेस्पेक्ट में जो एक्सेलरेशन आएगा वो कितना आएगा? तो लिफ्ट के रेस्पेक्ट में जो एक्सेलरेशन आएगा that is g plus a.
ये क्या आ गया? लिफ्ट के रेस्पेक्ट में एक्सेलरेशन आ गया। तो टाइम ऑफ फ्लाइट अपन जानते हैं two U Y upon A Y होता है। तो लिफ्ट के रेस्पेक्ट में यू वाई का मतलब you sine theta और ए वाई का मतलब जी प्लस ए, तो टाइम ऑफ फ्लाइट आएगा two u sine theta upon g plus a. Maximum height क्या होती है? U y square upon two A Y. तो यू वाई का मतलब क्या हो गया? You sine theta, और ए वाई का मतलब क्या हो गया? जी प्लस ए। तो यहां से अपने पास मैक्सिमम हाइट आ गई। रेंज की बात करें तो रेंज के लिए आपको इक्वेशन किस डायरेक्शन में लगानी है? रेंज के लिए आपको इक्वेशन लगानी है एक्स डायरेक्शन में। तो एक्स डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? You cos theta, उसको टाइम ऑफ फ्लाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगी? रेंज आ जाएगी। नाउ अगला आता है आपके पास रिवर फ्लो। अब इसमें अपने पास तीन टर्म्स होते हैं, जैसे एक तो है वीआर, रिवर की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, वीएमआर मैन की वेलोसिटी रिवर के रेस्पेक्ट में, कभी-कभी इसको बोलते हैं velocity of man in still water. अब टेक्निकली अगर अपन इसको समझें तो वीएमआर का मतलब क्या है? वीएमआर का मतलब है जो वेलोसिटी एफर्ट की वजह से आ रही है, तो एफर्ट की वजह से जो वेलोसिटी है that is your VMR. और मैन की जो वेलोसिटी, वीएम का मतलब क्या हो गया? मैन की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में। तो अगर मैं वीएमआर की बात करूं तो वीएमआर की वैल्यू क्या आएगी? VM minus VR. अब यहां से मुझे वीएम मिल गया। अब वीएम क्या है? Vector addition. VM vector addition है किसका? वीएमआर का और वीआर का। वीएमआर का मतलब क्या है? एफर्ट। तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में जो वेलोसिटी नजर आएगी that is vector addition of effort and velocity of river. Ground के रेस्पेक्ट में जो वेलोसिटी नजर आएगी that is net velocity किसकी? एफर्ट की और रिवर की वेलोसिटी। डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या है? डाउन स्ट्रीम का मतलब यह है कि जो वेलोसिटी ऑफ स्विमर है वो फ्लो के अलोंग है। तो अगर वेलोसिटी ऑफ रिवर आपको दे रखी है, एफर्ट की वेलोसिटी वीएमआर दे रखी है, तो जो मैन की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में नजर आएगी अगर दोनों सेम डायरेक्शन में है that is U plus V. और अपस्ट्रीम का मतलब क्या होगा कि जो मोशन होगा वो रिवर फ्लो के अपोजिट होगा, और अगर मोशन रिवर फ्लो के अपोजिट होगा तो उस केस में मैं बोल सकता हूं कि ग्राउंड के रेस्पेक्ट में जो वेलोसिटी नजर आएगी that is V minus U. यहां पर you river velocity है और वी वीएमआर है, और वीएमआर का मतलब एफर्ट की वेलोसिटी। Now एक मैन जो है वो थीटा एंगल पे एफर्ट कर रहा है, वीएमआर का मतलब क्या है? इस एंगल पे एफर्ट कर रहा है, स्विम कर रहा है। एक पर्सन जो उसको रिवर से देख रहा है वो क्या बोलेगा? वो बोलेगा कि उसका जो मोशन होगा वो इस लाइन के अलोंग होगा जिस लाइन में वो एफर्ट कर रहा है। लेकिन एक दूसरा ऑब्जर्वर जो ग्राउंड से ऑब्जर्व कर रहा है वो क्या बोलेगा कि इसका जो मोशन होगा वीएम वो इधर होगा। इधर क्यों होगा? क्योंकि ग्राउंड के रेस्पेक्ट में हमें क्या दिखता है? रिजल्टेंट किसका? एफर्ट का और रिवर का। तो एफर्ट इधर हो रहा है और रिवर उसको इधर लेके जा रही है, तो रिजल्टेंट इधर जाएगा, तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में जो पाथ नजर आएगा, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में पाथ आपको ये नजर आएगा। नाउ एक पार्टिकल वीएमआर वेलोसिटी से, let's say VMR की वैल्यू जो है that is v, और वेलोसिटी ऑफ रिवर जो है that is u। तो एक, एक पर्सन जो है वो v velocity से एफर्ट कर रहा है किसी थीटा एंगल पे। रिवर किससे फ्लो कर रही है? U से। तो इनका रिजल्टेंट इधर आएगा, इसका मतलब मैन जो है वो इस डायरेक्शन में मूव करेगा। तो अपन इसमें दो डायरेक्शन डिफाइन करते हैं, एक तो x और एक y। X मतलब रिवर फ्लो के अलोंग है और y मतलब रिवर फ्लो के परपेंडिकुलर है। ध्यान रहे y के अंदर आपको acceleration due to gravity use नहीं करना है। Y direction जो है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में है, तो रिवर फ्लो के अलोंग x माना है और रिवर फ्लो के परपेंडिकुलर क्या माना आपने? Y माना है। दोनों हॉरिजॉन्टल प्लेन में है, दोनों किसमें है? हॉरिजॉन्टल प्लेन में है। तो एक्सेलरेशन क्या आ गया यहाँ पे? जीरो आ गया। Now man की वेलोसिटी अपन V M R plus V R लिख सकते हैं। इसको कंपोनेंट करके अगर मैं x और y में रिजोल्व करूं तो मैन की वेलोसिटी आती है ये। ये आपके पास x वाला मोशन है और ये आपके पास y वाला मोशन है। आपसे पूछा जाए कि रिवर को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, तो रिवर क्रॉस करने में जो टाइम लगेगा तो उसके लिए आपको y direction में डील करना है। Y direction में डिस्टेंस कितना है? D, और स्पीड कितनी है? V sin theta. तो यहां से टाइम जो आएगा that is d by v sin theta. अब बात आती है मिनिमम टाइम में रिवर क्रॉस करना है। मिनिमम टाइम में रिवर क्रॉस करने के लिए साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी? वन। इसका मतलब थीटा क्या होगा? नाइंटी। तो आगे ध्यान रखना है कि मिनिमम टाइम में रिवर को क्रॉस करने के लिए जो जंप होगा वो रिवर फ्लो के परपेंडिकुलर होगा, और इस केस में अगर जंप करेगा तो जो टाइम आएगा that is your minimum time. Next यहां पर अपन डिफाइन करते हैं ड्रिफ्ट। ड्रिफ्ट का मतलब क्या है? डिस्प्लेसमेंट अलोंग रिवर फ्लो, मतलब एक्स डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेसमेंट है, तो एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी आएगी? एक्स डायरेक्शन में मैन की वेलोसिटी ये आएगी, और टाइम आपको यहां से मिल चुका है, तो जो ड्रिफ्ट आएगी that is V M X into time. तो यहां से आपके पास ये जो वैल्यू आएगी that is your drift. Now condition पूछी जाती है एग्जाम में कि आपको शॉर्टेस्ट पाथ में रिवर क्रॉस करनी है। शॉर्टेस्ट पाथ में मतलब जहां से पार्टिकल स्टार्ट कर रहा है डायरेक्टली उसके अपोजिट रीच कर जाए। इस केस में जो ड्रिफ्ट आएगी वो क्या आएगी? जीरो आएगी। इस केस में ड्रिफ्ट क्या आएगी? जीरो आएगी। और इस जीरो ड्रिफ्ट की कंडीशन क्या है? <coughs> किस एंगल पे जंप करे ताकि ड्रिफ्ट क्या आए? जीरो आए। तो जो एंगल है that is sine theta u by v. अगर स्विमर इस एंगल पे जंप करेगा उस केस में जो ड्रिफ्ट आएगी वो क्या आएगी? जीरो आएगी। लेकिन ये जो ड्रिफ्ट है वो हमेशा जीरो नहीं होती है। इसकी कंडीशन है कि v की वैल्यू u से ज्यादा होनी चाहिए। अगर v u से ज्यादा है और sine theta u by v पे जंप कर रहा है उस केस में ड्रिफ्ट की वैल्यू क्या आएगी? जीरो आएगी। थीटा किसके साथ मेजर कर रहे हो आप? परपेंडिकुलर के साथ मेजर कर रहे हो। नाउ अगला, आपको रिवर को शॉर्टेस्ट पाथ में क्रॉस करना है लेकिन ड्रिफ्ट जीरो नहीं है।
ड्रिफ्ट जीरो क्यों नहीं है? क्योंकि यू वी से ज्यादा हो गया होगा। अगेन आपको इसी डायरेक्शन में जंप करना पड़ेगा और जो साइन थीटा की वैल्यू आएगी that is v by u. इस केस में साइन थीटा क्या आएगा? V by you. और अगर इस पर्टिकुलर एंगल पे जंप करेगा तो जो ड्रिफ्ट आएगी वो क्या आएगी? मिनिमम आएगी। ड्रिफ्ट नॉन जीरो है लेकिन क्या है? मिनिमम है। रेन मैन प्रॉब्लम की बात करें तो तीन वर्ड्स आते हैं यहाँ पे। वी आर का मतलब रेन की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, मैन की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में और रेन की वेलोसिटी मैन के रेस्पेक्ट में। तो सपोज रेन जो है वो वी आर से फॉल कर रही है और मैन वी एम से मूव कर रहा है, तो मैन के रेस्पेक्ट में मोशन क्या होगा? तो मैन के रेस्पेक्ट में अपन बात करें, मैन रुक गया, उसका इफेक्ट इधर मिल गया, तो इनका जो रिजल्टेंट है वो इधर आएगा, दैट इज योर वीएमआर। तो आपसे पूछा जाता है किस एंगल पे अम्ब्रेला रखे ताकि बारिश से बच सके, तो ये वाला एंगल निकाल सकते हैं अपन, tan theta is equal to VM by VR. इस पर्टिकुलर एंगल पर अम्ब्रेला रखने पर जो पर्सन है वो बारिश से बच जाएगा। Next, speed of rain with respect to ground आपको बताना है। तो इस केस में वीआरएम आपको दे रखा है, वीएम दे रखा है, सिंपल फॉर्मूला यूज करेंगे। आपसे वीआर पूछा है, वीआरएम गिवन है, वीएम गिवन है, दोनों को वेक्टर के साथ सब्स्टिट्यूट करेंगे तो आपके पास वेक्टर के फॉर्म में वेलोसिटी ऑफ रेन मिल जाएगी। नाउ अगला आता है velocity of approach and separation. Velocity of approach and separation का मतलब क्या है? It is component of relative velocity along line joining them. उनको ज्वाइन करने वाली लाइन के अलोंग आपको रिलेटिव वेलोसिटी का कंपोनेंट बताना है। तो सपोज ए और बी दो पार्टिकल है, आप ए के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ए तो वैसे ही रेस्ट पर है, ए के रेस्पेक्ट में बी को देखना है तो जो वेलोसिटी का वो कंपोनेंट लेना है जो दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन के अलोंग है। तो इस वेलोसिटी का जो कंपोनेंट आएगा उनको ज्वाइन करने वाली लाइन के along, that is v cos theta. तो यहां से आपके पास वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन जो आएगी that is v cos theta. अगला आता है कंडीशन फॉर कॉलिजन। अगर दो पार्टिकल यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं तो वो कोलाइड कब करेंगे? जब एक पार्टिकल की वेलोसिटी दूसरे के रेस्पेक्ट में, एक पार्टिकल की वेलोसिटी दूसरे के रेस्पेक्ट में उसकी तरफ हो। जाहिर सी बात है, एक पार्टिकल रुक गया और वो देख रहा है दूसरे पार्टिकल को, तो वो उससे कब टकराएगा? जब उसकी वेलोसिटी उसकी तरफ हो। अब सारी की सारी वेलोसिटी उसकी तरफ हो गई, इसका मतलब उनको ज्वाइन करने वाली लाइन के परपेंडिकुलर जो रिलेटिव वेलोसिटी आएगी वो कितनी आएगी? जीरो आएगी। इसका velocity along perpendicular to line joining them क्या होनी चाहिए? जीरो होनी चाहिए। This is the condition for collision in case of uniform velocity.
नेक्स्ट लास्ट पार्ट है इसका कि दो पार्टिकल मूव कर रहे हैं और इनके बीच में आपको मिनिमम डिस्टेंस बताना है। तो मिनिमम डिस्टेंस बताने के लिए क्या करते हैं अपन, दो पार्टिकल मूव कर रहे हैं, किसी एक को रोक दो। लेट्स से मैंने इसको रोक दिया, इसके रेस्पेक्ट में मोशन को देखेंगे तो इसके रेस्पेक्ट में बी जो है वो इधर चलता हुआ नजर आएगा, इसके रेस्पेक्ट में मोशन इधर होगा। अब ये बोलेगा कि पार्टिकल इस लाइन के अलोंग मूव कर रहा है, तो मिनिमम डिस्टेंस के लिए क्या करेंगे, इस वाले पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे और ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आएगी इसी को अपन क्या बोलेंगे, डी मिनिमम बोलेंगे। वैल्यू कैसे निकालेंगे इसकी, ये वाला एंगल 45 है तो ये वाला भी क्या हो जाएगा 45। तो जो डी मिनिमम आएगा, डी मिनिमम जो होगा that is your this distance, और ये जो डिस्टेंस आएगी दैट इज, ये कितना है 10 है, ये 45 है, तो जो डी मिनिमम आएगा दैट इज 10 कॉस 45। मिनिमम डिस्टेंस के लिए क्या करना है, एक को रोकना है, इसके रेस्पेक्ट में देखेंगे तो मोशन ऐसा आएगा, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे और ये जो वैल्यू आएगी उस वैल्यू को अपन बोल सकते हैं 10 कॉस 45। कितने टाइम बाद में मिनिमम डिस्टेंस आएगी, तो जब ये पार्टिकल यहां से यहां पहुंचेगा तब मिनिमम डिस्टेंस आएगी। तो इसके लिए क्या करें, ये डिस्टेंस कितना आएगा 10 साइन 45, ये स्पीड कितनी आएगी 20√2, तो जो टाइम आएगा दैट इज 10 साइन 45 अपॉन 20 रूट टू करने पर दिस इज द टाइम जिसके बाद में आपके पास मिनिमम डिस्टेंस आने वाली है। तो यही था। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो आरएसबी सर लेके आएंगे।